नमस्कार दोस्तों स्वागिता आपका हमारी यूटूब चैनल पर आज हम बात करेंगे अगर आप घर्मियों में कम पानी का सेवन करते हैं तो आपको क्या-क्या परशानिय हो सकती है और आपकी शिरीपर क्या इसका पढ़ता है अलग-अलग स्टेडिज के अनुसार हल्थी रहने के लिए दिन भर में पुरुष को करीब तीन लिटर और महिला को दो लिटर पानी पीना चाहिए पानी की अमात्रा आठ से दस गिलास की बीच रहती है हालाकि भारत जैसे देश में मात्रा मौसम के अनुसार कम और ज्यादा हो सकती है लेकिन जदी हम इर्यागुलर ब सिर दर्द हो या दिन भर सिर भारी मैसूस हो तिया बोड़ी में पानी की कमी कर संकेत हो सकता है बोड़ी में पानी की कमी होने पर ब्रेन को प्रयापता एनरजी नहीं मिलती ऐसी स्थिति में काम करने के लिए ब्रेन को ज़्यादा जोड़ लगाना पड़ता है जिससे ठका पान बढ़ती है। बोड़ी में पानी की कमी होने पर आखों की डाइनस बढ़ती है। इससे इसमें सूजन, जलन या खुजली इन समस्य होने लगती है। बोडी में प्रयप्त पानी नहीं होने पर, खाने का डाइजेशन ठीक तरह से नहीं हो पाता, ऐसे में कब्ज और ऐसीडीटी की प्रोब्रम्स होने लगती है। पानी की कमी के कान, स्किन का मोस्ट्राजर कम हो जाता है, इससे स्किन ड्राई हो जाती है, दिमाग का सतर प्रस्षा से ज़्यादा हिस्सा पानी से पना है, इसकी कमी होने पर दिमाग ठेक से काम नहीं कर पाता और किसी एक चीज पर ध्यान नहीं लगता यूरिन यान पिशाब का रंग हलका पीला, गैरा पीला या भूरा हो तो यह पानी की कमी के निशानी है ऐसे में तुरूंत पानी पीए बोडी में पानी की कमी होने पर हाड को धिमाग तक अक्सीजन और बाकी निउट्रेंट्स पहुंचाने के लिए जैदा जोड लगाना पड़ता है ऐसे में कई बार दिल की धर्कनी अचानक बढ़ जाती है पानी की कमी होने पर बोडी का एनरजी लेवल बहुत घम हो जाता है ऐसे में चक्कर आने के शक्यायत हो सकती है श्रीर में पानी कमी होने पर सही मात्रा में सलाइवा नहीं बन पाता इस से मुह में बेक्टरिया पनपने लगते हैं जो सासों की बदबू का कारण बनते हैं तो दोस्तों ये थे वो साइड एफेक्ट्स जो पानी की गमी के कारण होते हैं जब आप प्रयप्त मात्रा में पानी नहीं पीते जितना की आपके श्रीर को चाहिए तो आगे भी हम आपके लिए ऐसी जानकरिया लेकर आएंगे इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकोन को जरूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिवकेशन सबसे पहले आपको मिल सके अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए फिर मिलते अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार धनेवाद